नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही खास रत्न के बारे में, जिसे कहते हैं irani firoza. यह रत्न न केवल अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता है, बल्कि इसके कई स्वास्थ्य लाभ और धार्मिक महत्व भी हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे irani firoza का इतिहास, इसके फायदे, धार्मिक उपयोग और इसे कैसे पहना जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं irani firoza के इतिहास की। irani firoza को सबसे प्राचीन और मूल्यवान रत्नों में से एक माना जाता है। यह रत्न मुख्य रूप से ईरान के निशापुर क्षेत्र से निकाला जाता है, जो प्राचीन समय से firoza के उत्पादन का मुख्य केंद्र रहा है। निशापुर को दुनिया में सबसे अच्छे और उच्च गुणवत्ता वाले firoza के लिए जाना जाता है। प्राचीन सभ्यताओं में इसे राजाओं और महाराजाओं के ताज और आभूषणों में सजाया जाता था। इसे शक्ति, समृद्धि और रॉयल्टी का प्रतीक माना जाता था। irani firoza का उल्लेख प्राचीन फारसी और मध्य एशियाई साहित्य में भी मिलता है, जहां इसे सौभाग्य और सुरक्षा का प्रतीक माना गया है। अब बात करते हैं irani firoza के स्वास्थ्य लाभों की। माना जाता है कि irani firoza को पहनने से मानसिक शांति मिलती है और तनाव कम होता है। यह रत्न मानसिक संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है और आत्मविश्वास को बढ़ाता है। यह दिल की सेहत के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। इसे पहनने से रक्त संचार में सुधार होता है और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। इसके अलावा यह नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने और सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाने में सहायक होता है। धार्मिक दृष्टिकोण से भी irani firoza का महत्वपूर्ण स्थान है। इस्लामिक संस्कृति में इसे बुरी नजर से बचने और जीवन में सुख शांति लाने के लिए पहना जाता है। माना जाता है कि यह रत्न व्यक्ति को आध्यात्मिक उन्नति और आत्म साक्षात्कार में मदद करता है। फारसी परंपराओं में इस रत्न को भाग्य और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। इसे विशेष रूप से धार्मिक अनुष्ठानों और पूजा के समय पहना जाता है ताकि व्यक्ति को दैवीय सुरक्षा और आशीर्वाद प्राप्त हो सके। irani firoza का उपयोग मुख्य रूप से आभूषणों में किया जाता है, जैसे अंगूठी, पेंडेंट, कंगन और हार। इसके चमकदार नीले रंग के कारण इसे बहुत ही सुंदर और आकर्षक माना जाता है। इसके अलावा इसे घर और ऑफिस की सजावट में भी इस्तेमाल किया जाता है ताकि यह स्थान की ऊर्जा को शुद्ध करे और वहां सकारात्मकता लाए। तो दोस्तों, यह था irani firoza के बारे में संपूर्ण जानकारी। यह रत्न न केवल देखने में आकर्षक है, बल्कि इसके कई स्वास्थ्य और धार्मिक फायदे भी हैं।
अगर आप मानसिक शांति, आत्मविश्वास और जीवन में संतुलन चाहते हैं तो irani firoza एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में बताएं कि आप irani firoza को किस उद्देश्य के लिए पहनना चाहेंगे। धन्यवाद।